चंद्रमा की कलाएँ। अमावस्या। अमावस्या के समय हमें चंद्रमा का कोई भाग प्रदीप्त दिखाई नहीं देता। हम चंद्रमा का सिर्फ़ अंधेरा भाग देख सकते हैं। यह चंद्रमा के 29 और एक बटा दो दिनों तक चलने वाले चक्र की शुरुआत मानी जाती है। चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच एक कक्षा में स्थित है। बढ़ते हुए बालचंद्र के समय हम चंद्रमा के दाएँ तरफ़ एक छोटा सा भाग प्रदीप्त देखते हैं। प्रथम चतुर्थांश। प्रथम चतुर्थांश के समय हम चंद्रमा का दायां आधा भाग प्रदीप्त देखते हैं। इस समय पृथ्वी और चंद्रमा अगल बगल अपनी कक्षा में होते हुए सूर्य का चक्कर लगाते हैं। बढ़ता हुआ अर्धाधिक चंद्र। बढ़ते हुए अर्धाधिक चंद्र कला में हम चंद्रमा का प्रदीप्त आधा भाग लगभग पूरी तरह से देखते हैं। पूर्ण चंद्र या पूर्णिमा। पूर्ण चंद्र के समय हम चंद्रमा का पूरा भाग प्रदीप्त देखते हैं। चंद्रमा पृथ्वी और सूर्य के बीच स्थित होता है। घटता हुआ अर्धाधिक चंद्र। घटते हुए अर्धाधिक चंद्र कला में चंद्रमा का बायां आधा भाग लगभग पूरी तरह प्रदीप्त दिखता है। आखिरी चतुर्थांश। आखिरी चतुर्थांश कला में हम चंद्रमा का बायां आधा भाग प्रदीप्त देखते हैं। पृथ्वी और चंद्रमा सूर्य के परित अपनी कक्षा में अगल बगल होते हैं। घटता हुआ बालचंद्र। घटते हुए बालचंद्र के समय हम चंद्रमा के बाईं तरफ़ एक छोटा सा भाग प्रदीप्त देखते हैं।